हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, दिवाली आ रही है और सभी दिवाली पर Maa Laxmi की आराधना करते हैं, उनकी पूजा करते हैं, क्योंकि Maa Laxmi धन की देवी होती हैं और यदि माँ हम पर प्रसन्न हो जाएंगी तो हमारे भंडारे हमेशा हमेशा माँ भर देंगी। तो हमें इसके लिए क्या करना है जिससे Maa Laxmi हम पर प्रसन्न हो जाए? तो माँ को कुछ plants बहुत ज़्यादा प्रिय हैं, तो आइए दिवाली पर हम वो प्लांट लगाकर माँ को खुश करें। सबसे पहले है हमारा लक्ष्मणा की बेल। लक्ष्मणा की बेल Maa Laxmi को अत्यंत ही प्रिय है और तो जो माँ को प्रिय है वो तो हमें घर में ज़रूर ही लगानी है। इसकी लीव्स पीपल के पत्ते और पान के पत्ते की तरह ही होती है और इसको हमेशा पूरब या पूरब उत्तर दिशा में ही लगाना चाहिए और इसके लगाने से घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती और घर में जितनी भी नेगेटिविटी होती है वो दूर होती है और घर में पॉजिटिविटी आती है, क्योंकि इसका सीधा संबंध Maa Laxmi से होता है। Maa Laxmi का इसमें वास होता है, इसलिए इसको लगाने से घर की दुख दरिद्रता दूर होती है और Maa Laxmi का हमारे घर में स्थायी आगमन होता है। और नंबर दो है हमारा क्रेसुला का प्लांट। क्रेसुला का प्लांट भी माँ को अत्यंत ही प्रिय है। धनतेरस के दिन कहते हैं क्रेसुला के प्लांट को घर में जरूर जरूर लाना चाहिए, इसमें भी Maa Laxmi का वास होता है। इस प्लांट को कुबेराक्षी और जेट प्लांट भी कहते हैं, लेकिन जेट प्लांट की लीव्स थोड़ी सी छोटी होती हैं और क्रेसुला की थोड़ी सी थिक और बड़ी साइज की होती हैं। और इसको घर में लगाने से घर की जितनी भी नेगेटिविटी होती है यानी नकारात्मक ऊर्जा होती है वो सब दूर होती है और घर में सुख समृद्धि आती है और माँ का स्थायी निवास होता है, क्योंकि माँ को यह अत्यंत प्रिय है और इसको हमेशा प्रवेश द्वार के दाहिनी ओर ही लगाना चाहिए। नंबर तीन पर है हमारा मनी प्लांट। मनी प्लांट का तो हमारे वास्तुशास्त्र में बहुत कुछ कहा गया है इसके बारे में, तो इसीलिए इसके बारे में ज़्यादा क्या बोलूँ, सभी को ही पता ही है कि जैसे कि ये मनी प्लांट यानी मनी का पौधा है, सीधे सीधे इसका संबंध Maa Laxmi और धन से होता है। कहते हैं जिस घर में जितना ज़्यादा मनी प्लांट होता है उस घर में उतना ही ज़्यादा धन और सुख समृद्धि आती है। और मनी प्लांट को इसलिए कभी भी नीचे लटकता हुआ नहीं लगाना चाहिए। मनी प्लांट को जब भी लगाएं ऊपर बेल की तरफ लगाना चाहिए, यानी दिन दूनी रात चौगनी हमारा धन बढ़ते रहना चाहिए, ना कि नीचे की ओर जाना चाहिए। तो इसलिए यह भी Maa Laxmi को बहुत ही प्रिय प्लांट है। तो हमें दिवाली से पहले अपने घर में यदि Maa Laxmi को स्थायी रूप से रखना चाहते हैं तो मनी प्लांट के पौधे को भी अवश्य अवश्य आप लेकर आएं। और चौथे नंबर पे है हमारा तुलसी जी का पौधा। तुलसी जी का पौधा हमारे हिंदू धर्म में सबसे पवित्र पौधा माना गया है।
कोई भी किसी के घर में कोई प्लांट हो या ना हो, लेकिन तुलसी का पौधा हर घर में आपको ज़रूर मिलेगा। शास्त्रों में कहते हैं कि तुलसी जी की निचली शाखाओं में, इसके तने में सभी देवी देवताओं का वास होता है और हिंदू तीर्थों का भी वास होता है। और ऐसी मान्यता है कि धन की देवी यानी Maa Laxmi का तुलसी के पौधे में निवास होता है, इसीलिए प्रतिदिन इस पे दीपक जलाया जाता है और Maa Laxmi को प्रसन्न किया जाता है। क्योंकि Maa Laxmi यदि प्रसन्न होंगी तभी तो हमारे घर में सुख समृद्धि आएगी और नकारात्मक ऊर्जा दूर होगी। तो इसीलिए यदि आप भी Maa Laxmi को प्रसन्न करना चाहते हैं तो अपने घर में तुलसा जी का पौधा जरूर जरूर लेकर आएँ। और नंबर पाँच पे है हमारा लक्ष्मी कमल का पौधा। लक्ष्मी कमल का पौधा तो नाम से ही पता लग रहा है कि लक्ष्मी जी का बहुत ही प्रिय पौधा है और इसको भी घर में हमें ज़रूर लगाना चाहिए, क्योंकि इसको लगाने से घर की जितनी भी नकारात्मक ऊर्जा होती है यानी नेगेटिविटी होती है, सब दूर होती है और घर में बहुत ही पॉजिटिविटी आती है। और पॉजिटिविटी के आते ही घर में सुख समृद्धि आती है और धन की कभी भी कमी नहीं होती है। तो फ्रेंड्स, हमें लक्ष्मी माँ को खुश करना है तो हमें ये पांच पौधे दिवाली से पहले पहले अपने घर में ज़रूर ज़रूर लाने चाहिए। Thank you.